नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका। लाल बाग के राजा के दर्शन करने के बाद MukeshAmbani घर की ओर जा रहे थे, लेकिन उसी दौरान बीच रोड पर जब वो कार में बैठ रहे होते हैं, उससे पहले उनकी अनंत और राधिका से शायद कोई बात हो जाती है और साफ दिख रहा है, फेशियल एक्सप्रेशन से भी ये साफ है कि शायद कुछ गंभीर बातें चल रही है। MukeshAmbani की कोई ऐसी बात है जो कि अनंत को पसंद नहीं आई, राधिका को पसंद नहीं आई है। चलिए आपको दिखाते हैं वो तस्वीरें और जो वीडियो भी वायरल हुआ है और MukeshAmbani जो हैं उन्हें लेकर लोग कमेंट भी कर रहे हैं। वेल, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि सारी की सारी लेटेस्ट खबरें आप तक पहुंचे जल्द से जल्द। MukeshAmbani लाल बाग के राजा के दर्शन करने के लिए पहुंचे बड़ी बहू, छोटी बहू और छोटे बेटे के साथ, और उन्होंने बप्पा का आशीर्वाद लिया, ढेर सारी कामनाएं भी मांगी होंगी और उम्मीद करते हैं कि उनकी सारी की सारी मनोकामनाएं जो हैं वो जल्द से जल्द पूरी होंगी। लेकिन जब वो बाहर निकल रहे थे लाल बाग के राजा के दर्शन करने के बाद, तब ही अनंत अंबानी से वो कुछ कहते हुए नजर आए और नाराजगी उनके चेहरे पर दिख रही थी। और उसके बाद RadhikaMerchant भी उन्हें समझाने की कुछ कोशिश करती है, कुछ कहने की कोशिश करती है, लेकिन MukeshAmbani अपनी कार में बैठकर निकल जाते हैं। हालांकि बातचीत क्या हुई ये समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी, शोर बहुत ज़्यादा था, इसीलिए उस वीडियो के ऑडियो को समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन फेशियल एक्सप्रेशन जो है वो काफ़ी कुछ कह रहे हैं और ये लग रहा है कि इन तीनों के बीच में शायद कोई गंभीर बातचीत हो रही है। इसके बाद MukeshAmbani अपनी कार में बैठ जाते हैं, लेकिन राधिका और अनंत अलग कार से चले जाते हैं और वीडियो भी वायरल हो गया है। आपको ये भी बता दें कि MukeshAmbani जो हैं राधिका से बेहद प्यार करते हैं और जिस तरीके से राधिका ने उन्हें पापा कहकर बुलाया था अपने प्री वेडिंग फंक्शन में, वो भी लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था।